नमस्कार दोस्तों आप सभी का स्वागत है फिर से टेक्नलोजी केडा चनल में और इस लास्ट वीडियो टुटोरियल में हम लोगों ने आप लोगों को सेलेक्टर्स बताये थे element selector, id selector और class selector का many example भी आप लोगों को दिया है और इस वीडियो टुटोरियल में हम लोग ये बताएंगे आप लोगों को कि आप लोग जो है separate file के अंदर code कैसे लिखें कि हमारा जो actually में ये जितना भी code होता है वो हम लोगों को separate file में अगर हम लोग लिखेंगे तो अच्छा रहेगा क्योंकि अगर हम लोग HTML में ही same similar चीजों को मिलाते गए तो एक घिचपिच जैसा हो जाएगा और वो मैं चाहता नहीं कि HTML के साथ जो है आप लोग JavaScript के code को लिखें सिर्फ एक reference आप लोग add करें और जैसे कि ये जो reference आप लोगों ने add किया है लिब्रेरी फाइल का वैसे ही आप लोग जो है जो अपना code लिखते हैं उसको भी एक separate file में लिखें तो उसके लिए आप लोगों को क्या करना होगा JS folder को आप लोग select करें उसमें एक नई file जो है आप लोग create करें और उस file का नाम आप लोग रख सकते हैं myjs.js आप लोग रख सकते हैं इसका नाम javascript file है तो आप लोग js जो extension है वो रख सकते हैं तो इस प्रकार ये देखें myjs.js नाम से आप लोगों की file बन गई और यहां पर आप लोग जितना भी code लिखते हैं वो सारा का सारा जस्ट आप लोगों को copy करना है यहां से मैंने just cut कि दिया है और myjs के अंदर मैंने यहां पर paste कर दिया ठीक है अब similarly आप लोगों को यह script लिखने की जरुवत नहीं है इतना tag लिखने की जरुवत नहीं है जस्ट आप लोग इसको copy करें और paste कर दे नीचे और यहां पर आप लोगों के js folder में ही वो folder है तो आप लोग जस्ट यह से लिखें देखिए myjs.js आगया आप लोगों के पास intelligence जो है यहां पर with studio code का work कर रहा है तो आप लोगों को है याद करने की आप लोगों को देखने की जरुवत नहीं है फाइल को automatically यह पिक कर लेता है तो इस प्रकार आप लोग जो है इसको add कर सकते हैं as a reference के तोर पर इस को आप लोगों ने add कर दिया तो यह automatically यहां पर navigate करेगा और उसके बाद में यह देखेगा कि इसमें क्या लिखा हुआ है जैसे कि हम लोगों ने यह select किया तो मैं इसको यहां पर जो है वो uncomment कर देता हूं मैंने इसको uncomment किया तो यहां पर देखिए element selector आया है तो इसको box division content जो है वो हाइड हो जाएगा तो मैं इसको save कर देता हूं और इस file को भी मैं save कर देता हूं ठीक है ctrl s से मैंने save कर दिया है और index.cshtml में मैंने इसको reference कर दिया है ठीक है तो अब सारा का सारा code myjs.js के अंदर में आज हम लोग आप लोगों को बताएंगी क्योंकि इसका reference ह हम लोगों ने index.cshtml के अंदर add कर दिया है तो चलिए हम लोग इसको देख लेते हैं कि इसका जो output है वो कैसा आता आप लोगों के पास तो यहां पर है मैं कोई भी paragraph tag पर क्लिक करता हूँ तो division जो है automatically hide हो गया तो इससे आप लोगों को समझ में आ गया कि जो content हमारा था actually में वो वैसा है लेकिन हम लोगों ने javascript code को अलग कर दिया है तो यह देखे कितना सुन्दर आप लोगों को लग रहा है body tag है यहां पर आ HTML के अंदर उसका reference कैसे add करें इस टुटोरियल में मैंने आप लोगों को यह समझाने की कोशिस की है I think आप लोगों को interesting लगा होगा अगर आप लोगों को technology qida के सभी videos अच्छे लगते हैं तो definitely आप लोग इस channel को subscribe करेंगे इसे like करेंगे इस video को और इसको share करेंगे ताकि technology के साथ जुड़िए बात कीजिए हमसे और अगर आप लोगों को कोई भी doubts हो तो comments के जरीए पूछिए हम लोग आप लोगों की हर वो practice जो है help करेंगे जो आप लोगों को चाहिए आज के लिए इतना ही फिर मिलते हैं वीडियो के साथ धन्यवाद